Today topic is window practical. Window practical में आज हम जानेंगे how to start computer system. First of press power button of CPU और laptop. After some time one screen display on monitor, यानी कि मॉनिटर के ऊपर ये जो पहला स्क्रीन दिखेगा जब हम सीपीयू के या लैपटॉप के पावर बटन को दबाते हैं तो किसी भी मॉनिटर के ऊपर पहला जो स्क्रीन आता है that is called desktop. Desktop is the full area या full window of monitor that is called desktop. तो यहाँ पर हम देखेंगे ये जो फुल स्क्रीन है ये क्या है, desktop एरिया है। Desktop is the basic platform of operating system, यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम जो भी हो, या विंडो 7 हो, 8 हो, 10 हो, या उसके बाद कोई भी वर्जन हो, तो उसका जो बेसिक प्लेटफॉर्म होता है वो क्या होता है, विंडो होता है। तो हम देखेंगे यहाँ पर जो ये आपका desktop है ये इसका बेसिक प्लेटफॉर्म है, where the store all type of icon, यानी कि हम देख रहे हैं ये क्या है, हमारे आइकन है। क्या है, icon. Icon is the pictorial representation of any software, यानी कि small picture of any program that store on the monitor screen that is called icon. यानी कि जो किसी भी प्रोग्राम के प्रोग्राम का जो शॉर्टकट बनाकर जब हम desktop पर सेव कर देते हैं तो वह क्या कहलाता है, आइकन कहलाता है। हम देखेंगे ये हमारे आइकन हो गए। Next is the what is the task bar. देखिए द बॉटम ऑफ desktop, यानी कि ये जो स्क्रीन के सबसे नीचे एक rectangular bar or belt display that is called task bar, यानी कि ये जो नीचे की तरफ दिखाई दे रहा है इसे हम क्या कहते हैं, task bar कहते हैं। तो window आपके desktop window के स्क्रीन के सबसे नीचे जो बेल्ट होती है इस बेल्ट को task bar कहते हैं। Task bar store the start button, यहाँ पर देखेंगे ये क्या है, स्टार्ट बटन। क्या है, start button. Start button use for the start every program from here, यानी कि जैसे ही स्टार्ट बटन को क्लिक करते हैं एक हमारे पास, अम, जिस, अ, डायलॉग बॉक्स खुल जाता है जहां पर हम देखते हैं सारे प्रोग्राम, यहां ऑल प्रोग्राम के माध्यम से हम देख सकते हैं हमारे computer में कौन-कौन से प्रोग्राम स्टोर हैं। तो किसी भी प्रोग्राम को डिस्प्ले करना, उसे स्टार्ट करना और उसे देखने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, स्टार्ट बटन का प्रयोग करते हैं।
यहाँ देखेंगे, यहाँ सिस्टम के और भी कॉन्फ़िगरेशन या मेन आइकन यहाँ पर जो प्रोग्राम के रूप में दिए हुए हैं। आप यहाँ देखेंगे my computer है, तो यहाँ पर क्या होगा, my computer का हम आइकन बना सकते हैं। यहाँ पर देखेंगे नेक्स्ट, तो ये यहाँ पर start button, task bar store the start button, और इसके ठीक राइट साइड में देखेंगे store the date and time, यानी कि यहाँ पर डेट और टाइम हमको दिखता है। जैसे ही डेट एंड टाइम को हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर डेट एंड टाइम का डायलॉग बॉक्स खुल जाता है। यदि हम चाहते हैं डेट एंड टाइम को चेंज करना तो यहाँ पे क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद यहाँ पे चेंज डेट एंड टाइम को क्लिक करते हैं और यहाँ पर आप डेट और टाइम को क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। तो इस तरीके से डेट एंड टाइम को हम यहाँ पर चेंज कर सकते हैं और देख सकते हैं बाय task bar. ठीक इसके बगल में नोटिफिकेशन आइकन, यानी कि यहाँ देखें हमारे नोटिफिकेशन के सारे आइकन दिखाई दे रहे हैं। First is the speaker, second is the network. यहाँ पर क्या है, हमारा जो भी मैसेज आता है वह यहाँ पे होता है, बैटरी डिस्प्ले होता है। इसके अलावा जितने भी ब्लूटूथ डिवाइस हैं, एंटीवायरस हैं, या इस तरीके से हम हमारे प्रिंटर हैं, हमारे वेबकैम हैं, यानी कि कोई भी प्रोग्राम यदि हम इंस्टॉल किए हैं जो मुख्यतः ऑपरेटिंग सिस्टम का पार्ट होता है, that is display on the notification icon. Next is the active window. यहाँ पे हम देखेंगे ये एक्टिव Window यानी कि रिकॉर्डिंग हमारा चल रहा है, तो ये एक्टिव Window है। इसके अलावा हम कोई और Window यदि खोल देते हैं, जैसे मैंने computer खोला तो यहाँ पे देखेंगे एक्टिव Window के रूप में यहाँ पर डॉक्यूमेंट दिख रहा है, that is a activated window, यानी कि task bar पर हम एक्टिवेटेड Window को देख सकते हैं। This is the wallpaper, this is the wallpaper. Wallpaper is the decorate our our desktop, यानी कि जो ये बैकग्राउंड में वॉलपेपर दिख रहा है ये क्या होता है, डेकोरेट आवर desktop, यानी कि make our desktop colourful. And next is the how to create icon on desktop, यानी क्लिक ऑन स्टार्ट बटन। जैसे हम समझते हैं कि my computer को यदि हमें desktop पर आइकन बनाना है तो हमने computer को लिया, उसके ऊपर राइट माउस बटन को क्लिक करेंगे। यहाँ पर लिखा हुआ है शो ऑन desktop, हम desktop को क्लिक कर देंगे। अब हम देखेंगे यहाँ पर my computer का आइकन बन गया जो computer लिख कर आया है। What is the my computer icon, यानी कि my computer आइकन क्या करता है। तो how, how to open my computer, double click on, double left mouse button, click on my computer icon, यानी कि हम दो बार यदि लेफ्ट बटन को my computer के आइकन को क्लिक करेंगे तो भी हमारा my computer खुल जाएगा। दूसरा तरीका है, हम राइट बटन को क्लिक करेंगे और ओपन बटन को क्लिक करेंगे तो भी my computer आइकन खुल जाएगा। तो what is my my computer icon? तो my computer icon display the memory of our computer, यानी कि हमारे मेमोरी, यानी कि hard disk. Hard disk is the largest memory of the computer where all the file will be store and the display, यानी कि जितने भी फाइल होते हैं वह कहाँ स्टोर होते हैं, हार्ड डिस्क में स्टोर होते हैं। तो हार्ड डिस्क क्या है, मेमोरी है, कंप्यूटर की लार्जेस्ट मेमोरी है। First is the C D E F, यानी कि एक हार्ड डिस्क में कितने पार्ट्स हैं, ये आपके चार पार्ट हैं। पहला पार्ट क्या है, C D E F. Next is the C D drive, यानी कि रिमूवेबल ड्राइव। यहाँ पर आपका क्या हो गया, सी डी ड्राइव हो गए। और इसके अलावा यदि हम पेन ड्राइव या मोबाइल लगाते हैं तो यहाँ पर डिस्प्ले होना शुरू हो जाता है। That is the display by the my computer, यानी कि my computer आइकन के माध्यम से you can see the whole the memory network of the computer, यानी कि कंप्यूटर के पूरे नेटवर्क को आप देख सकते हैं। यानी कि हम चाहते हैं डी में क्या रखा हुआ है, ई में क्या रखा हुआ है और एच में क्या रखा हुआ है, तो जैसे इसे हम क्लिक करेंगे और इसके अंदर की सारी फाइलों को हम देख सकते हैं। तथा यहाँ से लेकर हम उसे सीडी में या पेन ड्राइव में या मेमोरी में भी डेटा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो my computer के माध्यम से हम desktop को क्लिक करेंगे, desktop आइकन शो करेगा, डाउनलोड को क्लिक करेंगे, डाउनलोड आएगा। यानी कि जैसे ही हम क्लिक करेंगे वैसे ही वह मेमोरी नेटवर्क हमारे सामने खुल जाएगा। फाइलों को ट्रांसफ़र करने के लिए भी my computer का आसानी से हम प्रयोग करते हैं। जैसे हम मान लेते हैं कि desktop पे कोई यदि फाइल हमको ले जाना है तो हम चलते हैं, यहाँ पर एक फिगर लेते हैं, इसको हमने पकड़ा और पकड़ कर हमने desktop पर छोड़ दिया। जैसे ही छोड़ा ये फाइल हमारे desktop पर आकर स्टोर हो जाता है। हम देख सकते हैं यहाँ पर दिखना शुरू हो गया। तो इस प्रकार फाइलों को ड्रैग करके ट्रांसफ़र करने का भी काम करते हैं। Next is the task bar हमने देख ही लिया। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है basic component of window, यानी कि जैसे हमने यहाँ पर खोला, कोई भी एक window ले लेते हैं। जैसे हमने एम एस वर्ड लिया, एम एस वर्ड में ऊपर देखेंगे first is the title bar. Title bar display the name of application and software, यानी कि ये टाइटल बार क्या करता है, हमारे software के नाम को डिस्प्ले कर रहा है। इसका नाम क्या है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, यानी कि एम एस वर्ड पर हम कार्य कर रहे हैं। तो title bar display the name of software. Second is the menu bar. Menu bar display the menu of application, यानी कि एप्लीकेशन के मेनू को यहाँ पर डिस्प्ले कर रहा है, जैसे home, insert, page layout, reference, mail, review, view. यहाँ हम देख सकते हैं ये क्या है, formatting and standard tool bar, यानी कि स्टैंडर्ड एंड फॉर्मेटिंग है। जैसे इंसर्ट को क्लिक किया, इंसर्ट के स्टैंडर्ड टूल खुल गए, पेज लेआउट के खुल गए। तो इस प्रकार हम इसको देख सकते हैं।
यहाँ पर देखें title bar, menu bar, standard and formatting tool bar. यहाँ पर टाइटल बार में हम देखेंगे तो ये क्या है, क्लोज बटन। यहाँ पे दबाने पर यह क्या होगा कि एम एस वर्ड को क्लोज कर देगा। ये क्या है, मैक्सिमाइज एंड रीस्टोर। इसको एक बार हमने किया, ये क्या है, रीस्टोर रह गया। अब हम इसको दोबारा क्लिक करेंगे तो ये क्या होगा, मैक्सिमाइज के रूप में आ जाएगा। Minimise button, store the window in the task bar. देखें task bar में ये आके एक्टिवेटेड के रूप में दिख गया, यानी कि जैसे इसको हम क्लिक करेंगे ये मैक्सिमाइज होकर हमारे सामने दिखेगा। ये क्या है, वर्किंग एरिया। क्या है, working area where you can type everything, यानी कि यहाँ पर हम कुछ भी टाइप कर सकते हैं। यह क्या है, यह हमारा है ruler bar. This is the ruler bar, यानी कि यहाँ पर हम पेज के साइज को मेंटेन करते हैं। That is the scroll bar. Scroll bar यहाँ पर हम इसको अप डाउन करके पेज को अप डाउन देख सकते हैं। इसके अलावा नीचे है status bar. Status bar display the, uh, page number, total, uh, word count, display the dictionary, total number of page, page number, comment number, section number, ये सभी यहाँ दिखाने का काम करता है। और साथ में पेज के व्यू को भी दिखाता है और पेज की जूमिंग को भी दिखाने का काम करता है। Last is the task bar, इसको तो हम जानते ही हैं। तो यहाँ पर window को हम क्लोज करेंगे और यहाँ पे यदि फाइल को सेव करना है तो यस, यदि नहीं सेव करना है तो यहाँ पे नो को क्लिक कर देंगे। Next topic is the title, menu, maximise, restore, ये हमने देख लिया। How to create file and folder, यानी कि फाइल एंड फोल्डर को हम कैसे क्रिएट करते हैं। तो देखिए किसी भी मेमोरी ड्राइव पर, यानी कि यहाँ पे my computer को हमने क्लिक किया, यानी कि किसी भी मेमोरी के अंदर हम फाइल एंड फोल्डर को बना सकते हैं, या दूसरा हम desktop के ऊपर हम फाइल एंड फोल्डर को क्रिएट कर सकते हैं। तो मान लीजिए फाइल एंड फोल्डर को how to create file and folder, click click right button of mouse, यानी कि माउस के राइट बटन को दबाएंगे, यहाँ पर न्यू ऑप्शन को क्लिक करेंगे। न्यू ऑप्शन के बाद ऊपर लिखा हुआ है फोल्डर, जैसे ही फोल्डर को हम क्लिक करेंगे एक फोल्डर यहाँ पर बन जाएगा। यहाँ पर हम फोल्डर के नाम को हम टाइप कर देते हैं, जैसे फोल्डर का नाम हम रख देते हैं ए, और हमने बाहर क्लिक कर दिया या इंटर बटन को प्रेस कर दिया, यहाँ पर फोल्डर बन गया। अब हम राइट बटन को क्लिक करेंगे, यहाँ पे जाएंगे न्यू ऑप्शन, और यहाँ पर हम देखेंगे ये नीचे सभी फाइलें हैं। तो फाइल किसका है, ये आपका एक्सेस की फाइल है, ये बिटमैप यानी कि आपका पिक्चर की फाइल है, कंटेंट है, एम एस वर्ड की फाइल है। तो यहाँ पे कोई भी फाइल को हम क्लिक करते हैं, एम एस वर्ड की फाइल को हमने क्लिक किया और इसका नाम हमने टाइप कर दिया वर्ड। तो इस प्रकार हम फाइल और फोल्डर को यहाँ पर बना सकते हैं। नेक्स्ट इज द नेक्स्ट हमारे पास क्या है, कि हम किसी भी फाइल को रीनेम कैसे करते हैं, यानी कि ये फाइल हो गया, ये फोल्डर हो गया, तो इसकी रीनेमिंग कैसे करते हैं, नाम को कैसे बदलते हैं। तो यदि फोल्डर की रीनेमिंग करनी है तो फोल्डर के ऊपर माउस बटन को ले जाते हैं, माउस के राइट बटन को हम इसको क्लिक करते हैं। तो माउस के राइट बटन को हमने दबाया, एक मेनू खुलेगा जहां पर रीनेम ऑप्शन को हम क्लिक करेंगे। तो ध्यान से देखेंगे, यदि हम रीनेम को दबाएंगे तो रीनेम होगा, डिलीट को दबाएंगे डिलीट हो जाएगा, कट और कॉपी करना चाहेंगे तो कट एंड कॉपी कर लेंगे और नए लोकेशन पर ले जाकर पेस्ट कर देंगे। और प्रॉपर्टी के माध्यम से हम देख सकते हैं ये फाइल कब की बनी हुई है। तो यहाँ पर हमने रीनेम ऑप्शन लिया और इसका नाम हम दोबारा टाइप कर दिए ए बी सी। तो और या तो इंटर बटन हम प्रेस कर दें या तो हम बाहर क्लिक कर देते हैं तो भी इस फाइल का फोल्डर का नाम बदल जाता है। इसी प्रकार हम इस फाइल का नाम बदलना चाहते हैं, राइट माउस बटन को दबाएंगे, यहाँ पे रीनेम को दबाएंगे और इसका नाम हम रख देंगे एम एस। और जैसे बाहर क्लिक करेंगे या इंटर बटन को दबाएंगे यह फाइल का नाम बदल जाएगा। तो इस प्रकार फाइल के नाम और फोल्डर के नाम को बदल सकते हैं। ऐसे ही राइट बटन को दबाएंगे, यहाँ पर यदि कट लिखा हुआ है तो हम कट कर देंगे और फोल्डर के अंदर इसे ले जाना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर ले आके राइट बटन को दबाएंगे और पेस्ट ऑप्शन को दबाएंगे। तो इस प्रकार हम फाइल के अंदर यानी कि किसी भी फोल्डर के अंदर हमने फाइल को कट और पेस्ट किया। ऐसे ही कॉपी एंड पेस्ट कर लेंगे। यदि हमें प्रॉपर्टी देखना है तो राइट बटन को दबाएंगे, यहाँ पे प्रॉपर्टी को क्लिक करेंगे तो यह बता रहा है कि यह एक फोल्डर है, इसमें एक फाइल लगी हुई है, ये इतने डेट को बनाया गया है। तो इस प्रकार से हम इस फाइल की प्रॉपर्टी को देख सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या है, हाँ डिलीट भी हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे फाइल को यदि राइट बटन को दबाएंगे और यहाँ पे डिलीट बटन को यदि हम क्लिक करते हैं तो ये पूछता है क्या आप इस फाइल को डिलीट करना चाहते हैं, हम इसे यस कर देंगे। अब यह हमारे recycle bin में स्टोर हो जाता है। तो recycle bin is the dustbin of the computer where all the deleted file will be store, यानी कि जितने भी डिलीट फाइल हैं वह कहाँ स्टोर होंगे, हमारे recycle bin में। इसको क्लिक करेंगे, यहाँ पे ये फाइल देखेंगे यहाँ पर आ चुकी है। अब इसे राइट बटन दबाएंगे, रिस्टोर करने पर पुनः उसी जगह जाकर रिस्टोर हो जाएगी। यदि हम इसे डिलीट करेंगे तो ये फाइल यहाँ से परमानेंटली डिलीट हो जाएगी। हमने इसे computer से बाहर कर दिया। That is the delete option and recycle bin. How to search file and folder, यानी कि किसी भी फाइल या फोल्डर या प्रोग्राम को कैसे सर्च करते हैं। Click on start button.
और यहाँ पर हम देख रहे हैं लिखा हुआ है सर्च प्रोग्राम एंड फाइल, यानी कि किसी भी प्रोग्राम को भी सर्च कर सकते हैं और फाइल को भी सर्च कर सकते हैं। तो मान लीजिए यहाँ पर हमें एक्सेल को खोलना है, तो एक्सेल चूँकि ऑलरेडी यहाँ पर खुला हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं, लेकिन हम चाहते हैं यदि ये ऑप्शन से खुले या एक्सेस को खोलना है, हमने यहाँ पर एक्सेस को टाइप किया। जैसे ही हम एक्सेस लिखते हैं, लिखने से पहले ही यहाँ पर एक्सेस आ जाता है। जैसे ही हम क्लिक करेंगे ये एक्सेस का प्रोग्राम हमारे सामने खुल जाएगा। तो यहाँ पर देखेंगे कि ये प्रोग्राम इंस्टॉल हो रहा है, चूँकि ऑलरेडी इंस्टॉल नहीं था, लेकिन अभी ये इंस्टॉल होकर हमारे सामने यह दिख जाएगा। ये मैं दूसरे प्रोग्राम को दिखाता हूँ। यहाँ पर हम गए और यहाँ पर हमने देखिए यहाँ पे ऑफिस हमारा ये एक्सेस खुल गया। ये जो कि प्रोग्राम में नहीं है इसलिए दिक्कत कर रहा है, चलिए कोई दिक्कत नहीं, हम यहाँ पे जाते हैं और यहाँ पर हमने वर्ड टाइप कर दिया, यानी कि यदि हमें वर्ड खोलना है तो आप देखेंगे यहाँ एम एस वर्ड आ गया। इसको हम जैसे ही क्लिक करेंगे वैसे एम एस वर्ड हमारे सामने खुल जाएगा। दूसरा है, मान लीजिए किसी फाइल को सर्च करना है तो स्टार्ट बटन को हम क्लिक करेंगे, यहाँ पे सर्च पे जाएंगे और यहाँ पर मान लीजिए एक हमने लिखा है वॉल फर्स्ट। जैसे ही उस फाइल का हम नाम लिखते हैं ऊपर वह सर्च होके आ जाता है। उसे जैसे ही क्लिक करेंगे वह हमारे सामने यह फाइल खुल जाएगी। यह फाइल हमने कहाँ स्टोर करके रखा हुआ है इसको हम देखेंगे। यह फाइल हमने यहाँ पर स्टोर करके रखा है, इसका नाम क्या है, वॉल फर्स्ट। तो इस प्रकार हमने चैप्टर वन के जो भी practical हैं वह पूर्ण रूप से कर लिया है। इस वीडियो को बार-बार आप देखेंगे और देखने के बाद अपने इसको रिवीजन करेंगे और चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। और, अ, कमेंट बॉक्स में अपना नाम, क्लास, सेक्शन अवश्य रूप से लिखें। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.